Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और अपने घरों पर सुरक्षित होंगे। आज मैंने एक ऐसे टॉपिक को चुना है जो बहुत ही साहस वाला है, बहुत ही साहसिक कार्य वाला है और इस टॉपिक को मैंने नाम दिया है एक बेटी ऐसी भी। देखिए, लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है, लोग जो है अपने घरों को वापस आ रहे हैं। कोरोना महामारी की वजह से जो है उनके काम जो है बंद पड़े हुए हैं, फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं, तो जो प्रवासी मजदूर हैं वो अपने घरों की ओर भाग रहे हैं। ये प्रवासी मजदूर जो है पैदल ही चले आ रहे हैं और छोटे-छोटे बच्चे भी जो है पैदल चले आ रहे हैं, बीमार लोग जो हैं, दिव्यांग लोग जो हैं वो भी दौड़ते हुए चले आ रहे हैं। इसी बीच एक ऐसी फ़ोटो वायरल होती है जिसमें एक बेटी होती है जो सात दिनों में 1200 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन बेटी है जो 1200 किलोमीटर का सफ़र सात दिन में साइकिल से तय करती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। देखिए, ये तस्वीर आप देख रहे हैं जिसमें एक लड़की है और एक बुजुर्ग आदमी कह सकते हैं, और ये जो बुजुर्ग आदमी है ये इनके पिता हैं मोहन पासवान, और ये जो बेटी है हमारी ये है ज्योति पासवान। ये बिहार दरभंगा की रहने वाली हैं। दरभंगा में एक गांव है सरहुल्ली, सरहुल्ली वहाँ की ये रहने वाली हैं। इन्होंने जो है 1200 किलोमीटर का सफ़र जो है सात दिन में तय किया इस साइकिल से। और ये जो साइकिल है ये सेकेंड हैंड साइकिल थी और इसको 2000 रुपये में इन्होंने ख़रीदा था। 1200 किलोमीटर का सफ़र सात दिन में तय किया, कोई मामूली बात नहीं है। आजकल की बेटियों को कहा जाता है अगर घर का काम करना होता है तो वो कर नहीं पाती हैं। एक बेटी ऐसी भी है जो सात दिन में अपने बीमार पिता को अपने साइकिल के कैरियर पर बिठाकर जो है 1200 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। ये काफ़ी साहस भरा काम है। तभी यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है, कौन कहता है कि सिर्फ बेटे घर का चिराग हैं, बेटियां भी घर को रोशन करती हैं। बिल्कुल सही बात है ये। एक न्यूज़ है, पेपर में आई थी, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, मैंने सोचा इसको भी कवर कर लिया जाता है साथ में। तो न्यूज़ को देख लेते हैं। ज्योति की मदद में खड़ी केंद्र सरकार। ये फ़ोटो जो है बड़ा ही मार्मिक है और जब आप सोचते होंगे कि एक बेटी 1200 किलोमीटर का सफ़र सात दिन में तय करके कैसे आई होगी, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, कैसे तय किया होगा। मैं आपको बता दूं कि जो इनके पिताजी हैं मोहन पासवान, वो हरियाणा में जो है ऑटो रिक्शा का काम करते थे, ऑटो रिक्शा चलाते थे। तो ये जो ज्योति पासवान है वो भी वहाँ चली जाती हैं और इनके पिताजी रिक्शा चलाते हैं और वो जो है उनको खाना बना कर देती हैं। तो होता ऐसा है कि कोरोना का समय चल रहा था और इनके पिताजी जो है बीमार हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो है इनके पास इतना पैसा नहीं होता। जब वहाँ कोरोना का टाइम चल रहा था तो इनके पास जो है दो हज़ार रुपये थे, लेकिन धीरे धीरे वो ख़त्म हो जाते हैं। धीरे धीरे वो रुपये ख़त्म हो जाते हैं और 16 मई के दिन जो है ये अपना सफ़र शुरू करती हैं, क्योंकि उसके पहले जो है इनके पास कुछ नहीं होता, जो भी दो हज़ार रुपये थे सब ख़त्म हो जाते हैं। तो ज्योति जो है कहती है पिताजी से अपने कि अगर हम लोग यहाँ से अपने गांव सरहुल्ली नहीं जाएंगे तो मर जाएंगे। तो इनके पिताजी कहते हैं कि कैसे जाएंगे हम लोग? तो ज्योति कहती हैं कि साइकिल है ना हमारे पास, हम इससे चलेंगे। इनके पिताजी जो कहते हैं साइकिल से कैसे जा पाएंगे हम लोग, कैसे जा पाएंगे? तो इनकी बेटी कहती है मैं साइकिल चलाऊंगी, आप पीछे बैठिएगा और हम पहुंच जाएंगे। तो सात दिनों का सफ़र जो है 1200 किलोमीटर का सफ़र साइकिल से तय करके दरभंगा सरहुल्ली गांव में जो है ये पहुंच जाती है। काफ़ी कह सकते हैं कठिन दौर था सात दिनों का, लेकिन वो पूरा हो जाता है। ये कहती हैं हमारे पास कुछ नहीं था, खाने पीने के लिए चूड़ा था और एक बोतल पानी था। जब इन्होंने अपना सफ़र शुरू किया तो रास्ते में जो है लोगों ने काफ़ी इनकी मदद की, जिसकी वजह से इनको दिक्कतें नहीं हुई और आराम से जो है अपने घर पहुंच गई। आराम से नहीं कह सकते हैं, कठिनाइयों को झेलते हुए अपने घर पहुंच गए। तो जब इनकी तस्वीर इंटरनेट पर वायरल होती है, फेसबुक पर वायरल होती है, तो केंद्र सरकार भी जो है हरकत में आ जाती है। और हरकत में आ जाती है, क्या होता है अब इस न्यूज़ को पढ़ते हैं, आप समझ जाएंगे। तो न्यूज़ को पढ़ लेते हैं। लिखा है, ज्योति की मदद में खड़ी केंद्र सरकार। माता पिता की सेवा में खुद को खपाने वाले श्रवण कुमार की कहानी को जिंदा करने वाली बिहार की बेटी ज्योति पासवान की मदद में अब केंद्र सरकार भी खड़ी हो गई है। ज्योति अपने बीमार पिता को साइकिल पर लेकर 1200 किलोमीटर की यात्रा कर बिहार अपने गांव पहुंची थी। केंद्रीय खाद्य मंत्री रामविलास पासवान के आग्रह के बाद खेल मंत्री किरण रिजिजू ने आश्वासन दिया है कि ज्योति को राष्ट्रीय साइकिल अकादमी में प्रशिक्षु के रूप में चुना जाएगा। बता दें कि छोटी उम्र की ज्योति के साहस और सेवा ने पहले ही देश का दिल जीत लिया है और भारतीय साइकिलिंग फेडरेशन ने उन्हें ट्रायल के लिए आमंत्रित किया है। रविवार को पासवान की पहल के बाद और तेजी आई। पासवान ने ट्वीट कर खेल मंत्री से आग्रह किया कि ज्योति की साइकिलिंग की प्रतिभा को और निखारने के लिए उचित प्रशिक्षण और छात्रवृत्ति की व्यवस्था की जाए। रिजिजू की तरफ से तत्काल जवाब आया। उन्होंने कहा कि स्पोर्ट अथॉरिटी से ज्योति के परीक्षण के बाद रिपोर्ट मंगवाएंगे। यदि संभावना दिखी तो ज्योति को इंदिरा गांधी स्टेडियम परिसर स्थित साइकिलिंग एकेडमी में प्रशिक्षण दिलवाया जाएगा। बताया जाता है कि पासवान के सांसद पुत्र चिराग पासवान की ओर से पहले ही उनको मदद पहुंचाई जा चुकी है। खैर चलिए, कोई बात नहीं है।
प्रतिभा है तो उसको निखारना ज़रूरी है। जो भी इन्होंने सात दिनों में कष्ट झेला उसको अब ये भूल जाएँ तो अच्छा होगा और अपने भावी जीवन को अच्छा बनाएँ। सात दिनों में जो है 1200 किलोमीटर का सफ़र तय करते हैं, जिसकी वजह से जो है ये हाईलाइट होती हैं। और सोशल मीडिया पर चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो व्हाट्सएप हो, चाहे वो ट्विटर हो, सभी जगह जो है इनकी ये तस्वीर फैल जाती है। बता दूं, इन्हें पढ़ने का बहुत शौक़ है, पढ़ाई करने का बहुत शौक़ है, तो इनका जो दाखिला जो है क्लास नाइन्थ में करा दिया गया है। आगे की पढ़ाई जो है ये करती रहेंगी अपनी। और साइकिलिंग की बात है तो इन्होंने कहा है कि अब साइकिलिंग में जो है अपना फ्यूचर देखना चाहती हैं, अगर मौका मिला है तो उसको बनाना चाहेंगी। एक महीने का समय है, उसके बाद जो है इनका ट्रायल किया जाएगा, तो अगर उसमें सफल होती हैं तो ये आगे उसमें काम करेंगी। तो ये थी न्यूज़। और मैं आपको बता दूं, जो इवांका ट्रंप हैं, डोनाल्ड ट्रंप की बेटी, उन्होंने भी जो है ट्विटर पर इनकी तस्वीर को शेयर किया और सराहना की। बहुत ही बड़ी बात है कि सात दिनों में एक बेटी जो है 1200 किलोमीटर का सफ़र तय करती है, बहुत ही बड़ी बात है। तो ऐसी बेटी को मेरा सलाम। ये देखिए, ये थोड़ा सा बड़ा हमने चित्र कर दिया है। तो ये इनके पिताजी हैं मोहन पासवान, ये हैं ज्योति कुमारी। और ये देखिए, ये आपको जो है थोड़ा क्लियर दिखाई देगा। ये जो पिक है ये ज्योति पासवान जी की है। और इनको तो आप जानते होंगे, सुपर थर्टी के निर्माता आनंद कुमार जी। इन्होंने जो है ट्वीट किया है कि बिहार की, ट्वीट नहीं मतलब फेसबुक पे इन्होंने अपना शेयर किया था पोस्ट कि बिहार की बेटी ज्योति कुमार ने हरियाणा से 1200 किलोमीटर साइकिल चलते हुए अपने बीमार पिता को दरभंगा लाकर मिसाल कायम किया है। कल मेरे छोटे भाई प्रणव प्रणव कुमार ने ज्योति से मुलाकात की। अगर ज्योति आगे चलकर आईआईटी प्रवेश परीक्षा की तैयारी करना चाहती हैं तो सुपर थर्टी का हिस्सा बन सकती हैं और इंजीनियर की पढ़ाई कर सकती हैं। खर्चा हम लोग करेंगे। तो इनको भी मेरा सलाम कि ये आगे आए हैं और आगे बढ़कर जो है एक अच्छा प्रयास किया है। और अगर ज्योति चाहेंगी तो सुपर थर्टी का हिस्सा बन सकती हैं, ये अच्छी बात है। तो ये थी हमारी बेटी ज्योति कुमारी, ऐसी बेटी को मेरा सलाम।